Varela, ¿qué es eso? Deja de quemarme el
तो गाइस जैसा कि तुम सभी लोगों को पता होगा कि हमारा जो बीजीएमआई है वो बहुत जल्दी लॉन्च होने वाला है एंड इसी के साथ में आने वाला है एक नया अपडेट जिसमें तुम्हें बहुत सारी चीजें, अब देखो मोड तो आते जाते रहते हैं, लेकिन जो परमानेंट चेंजेस है ना वो तुम्हें बहुत सारे दिखने वाले हैं। इस वीडियो में आज मैं तुम्हें बताने वाला हूं कि वो क्या क्या चेंजेस रहने वाले हैं। टॉप टेन चेंजेस तुम्हें दिखाऊंगा जो तुम्हें देख के भाई मजा सा आ जाएगा। जैसे ही तुम गेम डाउनलोड करके खेलोगे ना तुम्हें सब कुछ पता रहेगा कि यार क्या मुझे करना है। और अनबैन के ऊपर भी बात करेंगे वीडियो के एंड में। तो शुरू करते हैं हमारे सबसे पहले चेंज के साथ में। गाइस एक नई जगह इन्होंने ऐड कर दी है। अब यहाँ पे तुम्हें पता होगा पहले एकदम खाली सी जगह थी, लेकिन अभी तुम देख सकते हो भाई कितने सारी चीजें इन्होंने ऐड कर दी है यहाँ पे। लिटरली दो वेयर हाउसेज हैं, काफी ज्यादा है ना लूट वाली जगह भी है ये। तो कॉम्पिटिटिव वाले जितने भी बंदे हैं ना भाई वो यहाँ पे ड्रॉप लोकेशन अपना नया बना भी सकते हैं। तो स्ट्रैटेजीज है ना काफी नई नई बनने वाली है और अपन नॉर्मल जो क्लासिक प्लेयर्स है ना वो भी यहाँ पे लूटने आ सकते हैं। तो देखना रहेगा कि यार लूट यहाँ पे कैसी मिलने वाली है। फिलहाल इस अपडेट में इतनी कोई खास यहाँ पे लूट नहीं है, बट हाँ ये जगह इन्होंने चेंज कर दी है पूरी। तो गाइस अब बच्चा बच्चा बनेगा कैपी गेमिंग, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने एक अटैचमेंट ऐड की है जिसका नाम है फुल ऑटो मोड। ये तुम्हें शॉप से खरीदनी रहेगी, टोकन देखिए तुम खरीद सकते हो। एंड जैसे ही तुम इसे M16 पे अटैच करते हो या फिर इसे म्यूटेंट पे अटैच करते हो तो तुम्हारी गन में एक मोड एक्स्ट्रा ऐड हो जाएगा जिसपे तुम गन को ऑटो पे चला सकते हो। तो गाइस एकदम मजा आने वाला है और काफी ज्यादा बढ़िया ये गन है ना अब होने वाली है और बहुत सारे लोग इसको अब यूज करना शुरू कर देंगे क्योंकि इसका जो डैमेज वगैरह है ना वो काफी ज्यादा बढ़िया है। एंड इसके ऊपर और भी वीडियोस हम बनाने वाले हैं, तो उसके लिए सब्सक्राइब कर देना चैनल को। तो गाइस यार पहले क्या होता था ना, मरने के बाद हमें हमारे टीममेट का गंदा सा गेम प्ले स्पेक्टेट करना पड़ता था काफी टाइम के लिए, लेकिन अभी एक ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन तुम्हें मिल चुका है, एग्जिट बटन के साथ में तुम्हें मिलेगा ये, और वहां पे तुम ट्रांसफॉर्म होके जो है ना मस्त एकदम मैप में घूम सकते हो एक आत्मा की तरह। तो बेसिकली तुम्हें एनिमी शायद नहीं देख पाएंगे और तुम्हें डैमेज वगैरह तो क्या ही कर लेंगे जब तुम पहले से नॉक हुए पड़े हो, मरे पड़े हो। तो हाँ तुम अपने टीममेट्स के साथ घूम सकते हो, लेकिन एक यार प्रॉब्लम मुझे ये लगी, तुम गाड़ी वगैरह में नहीं बैठ सकते, तो अगर तुम्हारे टीममेट्स गाड़ी लेके कहीं भाग जाता है तो तुम भी भाई उनके साथ नहीं जा पाओगे, तुम बस उसी जगह के आसपास जो है ना पैदल घूम सकते हो, जंप वगैरह कर सकते हो। तो काफी ज्यादा ठीक फीचर है, मस्त रहेगा एकदम। तो गाइस अभी तुम सोच रहे होंगे कि यार ये मिराडो को मैं इरांगल में कैसे लेके आ गया, ये तो मिरामार में मिलती थी ना। तो गाइस अभी से तुम्हें ये जो गाड़ी है ना ये इरांगल में भी देखने के लिए मिलेंगी एंड इसी के साथ में और जो कई कार्स है ना वो तुम्हें अलग अलग मैप्स में अब देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसा तुम देख सकते हो यहाँ पे अपना जो मिरामार है उसमें अभी यूएस भी होगी, अपना जो सैनोक है उसमें अब मिराडो एंड इरांगल में भी मिराडो होगी, एंड जो हमारा मॉन्स्टर ट्रक है जो हमें वीकेंडी में देखने के लिए मिलता था वो अभी इरांगल में भी देखने के लिए मिलेगा। काफी ज्यादा एक सही चीज ये हो जाती है। एंड गाइस अभी मिराडो तुम अगर चलाओगे ना तो तुम्हें एक बटन यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा होगा, जैसे ही तुम इसे दबाते हो ना गाइस तुम्हारी जो गाड़ी का जो ऊपर वाला टॉप है ना, जो रूफ है वो भाई एकदम तुम चेंज कर सकते हो, जैसा कि तुम देख ही सकते हो। काफी ज्यादा कूल फीचर ये हो जाता है एंड तुम्हें मजा आएगा खेल के।
तो गाइस यार कार्स की बात अगर कर ही रहे तो कार्स में करवाना होता है फ्यूल अप। अब देखो ये पेट्रोल पंप है ना, पहले नल्ले बैठे रहते थे, कुछ काम नहीं आते थे, लेकिन अभी तुम टोकन देके यहाँ पे जो है अपनी गाड़ी में फ्यूल अप करवा सकते हो। एंड जो अपने नल्ले पेट्रोल पंप्स है ना, वो फाइनली अभी कुछ काम करेंगे। एंड कॉम्पिटिटिव में काफी लोगों को है ना प्रॉब्लम होती थी, फ्यूल वगैरह खत्म हो जाता था, इवन क्लासिक में भी प्रॉब्लम होती थी, तो अभी से ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। एंड फाइनली तुम अपनी कार्स में अभी फ्यूल अप करवा सकते हो इन पेट्रोल पंप से। तो गाइस एक पीरो खिलाड़ा बनने के लिए ट्रेनिंग ग्राउंड हमें डेली जाना होता है और ट्रेनिंग ग्राउंड में काफी दो तीन चीजें उन्होंने नई ऐड की है जो कि मुझे मिल पाई है। सबसे पहले तो ये जो चार पांच पुतले ना इन्होंने खड़े कर दिए ताकि हम एक्चुअली जो प्रैक्टिस है ना, बंदे को गोली कहां पे लगेगी वो प्रैक्टिस कर पाए। एंड यहाँ पे जैसे तुम हेड वगैरह पे मारते हो ना, मस्त एकदम साउंड आता है जैसा क्लासिक में आता है। तो ये काफी ज्यादा एक मुझे बढ़िया चीज लगी। एंड स्प्रे की प्रैक्टिस तुम यहाँ पे बहुत बढ़िया कर पाओगे अभी से, तो तुम्हें पता रहेगा कि कितने तुमने हेडशॉट मारे, कितने बॉडी मारे। एंड ऑल्सो ये टारगेट्स है ना इन्होंने कुछ ऐड कर दिए, तो ये भी स्प्रे के लिए भाई काफी ज्यादा बढ़िया चीज रहने वाली है। एंड काफी दूर दूर है तो तुम्हारी जो लॉन्ग रेंज स्प्रे की प्रैक्टिस है ना वो यहाँ पे काफी बढ़िया हो पाएगी। वैसे देखो अभी गाड़ी में है ना तुम अपना सामान जो है ना वो रख सकते हो। तुम्हें एमओ अगर ज्यादा लग रहा है बैग में जगह नहीं है तो तुम अपनी कार की ट्रंक में रख सकते हो। जैसा कि तुम देख ही सकते हो पैन के साइड में एक आइकन दिख रहा होगा, कार की ट्रंक जो है उसमें ओपन हो रखी है, तो उसको जैसे ही तुम दबाते हो यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करके तुम अपना जो भी एमओ वगैरह या फिर अटैचमेंट्स है, स्कोप वगैरह तुम्हें एक्स्ट्रा लेना अपने टीममेट के लिए, लेकिन तुम्हारे बैग में जगह नहीं है तो तुम अपनी कार की ट्रंक में रख सकते हो स्मोक वगैरह। तो अगेन कॉम्पिटिटिव वालों की तो मजे होने वाले हैं गाइस, उनके लिए फीचर्स है ना काफी ज्यादा एकदम मस्त रहने वाले हैं। एंड अगर तुम सोच रहे हो कि कार फट गई तो सामान का क्या होगा, तो तुम जैसा नॉर्मल डेथ क्रेट अपनी जो है ना एक्सेस करते हो ना कोई भी एनिमी को मार के, वैसे ही तुम अपनी कार की भी जो है ना क्रेट खोल पाओगे, सारा सामान तुम्हारा सेफ रहेगा। तो गाइस अभी ये मनहूस जगह तो तुम्हें पता ही होगी, यहाँ पे कितनी बार हम कैंपर से मरे ना, तो मैं भी यहाँ पे जा ही रहा था, लूट करने आया था मैं, लेकिन जैसे अंदर जाता हूँ मैं देखता हूँ भाई ये वो जगह नहीं है, ये तो चेंज हो चुकी है। तो हाँ गाइस ये जगह इन्होंने पूरी बदल दी है, तो मैं तुम्हें दिखा देता हूँ थोड़ा सा, थोड़ा सा सिमिलर ही है, लेकिन अब ये जो सीढ़ियाँ वगैरह है ना ये भाई यहाँ पे चेंज कर दिया और ऊपर भी जाके तुम्हें दिखाता हूँ। अब ये वाली जो अपनी ट्रिक होती है ना वो भी मस्त यूज कर पाएंगे इस वाली जगह पे अपन। तो भाई रूम वगैरह ना काफी ज्यादा सिमिलर लग रहे हैं, लेकिन अभी जो कैंपिंग है ना, मैं सोच रहा था कि कैंपिंग कम हो जाएगी, लेकिन अभी कैंपिंग और ज्यादा बढ़ने वाली है। तो इसके साइड वाला जो सेम हाउस होता है ना उसमें भी चेंजेस हो चुके हैं, तो दोनों बदल दिए गए यहाँ पे पोचिंकी में। गाइस देखो लड़कियों को बॉट मारना बहुत पसंद होता है, लेकिन अब शायद वो बॉट भी नहीं मार पाएंगे क्योंकि बॉट है ना भाई बहुत एडवांस कर दी इन लोगों ने। देख सकते हो कैसा प्रोन करके बैठा हुआ है। और मुझे तो भाई इतना ही पता चला है, लेकिन मेरे दोस्त वगैरह बोल रहे थे कि भाई बॉट्स है ना अभी हील भी करता है, कवर में भी जाता है, इवन पीक भी करता है। एंड जो अब मैं चीज़ बोलने वाला हूँ ना वो तुम शायद मानोगे नहीं, लेकिन अभी है ना बॉट्स गाड़ी वगैरह चला के पूरी स्क्वाड ला सकते हैं अपनी बॉट की स्क्वाड। तो भाई मुझे नहीं पता ये मस्त चीज़ है या फिर क्या होने वाला है, लोगों को किल्स है ना ऐसे ही मिल जाएंगे अगर उनके साथ में ऐसी चीज़ होती है। एंड ऑल्सो बॉट्स है ना काफ़ी एडवांस होते जा रहे हैं अभी, तो बॉट से भाई थोड़ा सा संभल के हमें रहना पड़ेगा।
गाइस ये लास्ट जो फीचर है ना, ये काफ़ी ज़्यादा मुझे क्रेजी लगा। यहाँ पे तुम बी रोल्स वगैरह ले सकते हो सिनेमैटिक्स बना सकते हो। तो जितने भी लॉबी एडिट्स वाले मेरे भाई लोग हैं ना भाई, उनके लिए तो मज़े से चीज़ हो जाएगी एकदम। एंड जो भी मॉन्टाजेस वगैरह बनाता है तो भाई स्क्रीन हाइड करने का कंट्रोल्स हाइड करने का वेदर चेंज करने का, सारी चीज़ें इन्होंने ऐड कर दी है। ग्रीन स्क्रीन वगैरह, पूरा स्काई तुम्हारा गायब हो जाएगा। एंड ये सारे जो वीडियो सिनेमैटिक्स है ना, ये तुम ले सकते हो। तो ये भाई मुझे काफ़ी ज़्यादा कमाल की चीज़ लगी है। एंड बहुत सारे लोगों को देखना होगा कि कैसे इनको वो यूज़ करके अपनी जो क्रिएटिविटी है वो दिखा पाता है। तो काफ़ी ज़्यादा ये बढ़िया चीज़ मुझे लगी यहाँ पे। तो गाइस अनबैन डेट की या फिर रिलीज़ डेट की गेम अनबैन तो हो ही चुका है। रिलीज़ डेट की बात अगर करें तो गाइस देखो, मैं कोई ऑफिशियल नहीं हूँ, ना मुझे कोई ऑफिशियल से न्यूज़ वगैरह मिली है, या फिर मैं इतना श्योर भी नहीं हूँ कि ऐसा हो ही जाएगा। लेकिन एस वाले बंदे अपने जितने भी है मॉर्टल भाई, थक भाई, गोल्डी भाई तो भाई उनके जितने भी लीक्स है ना, वो बस यही इशारा कर रही है कि 26 25 से पहले ना अपना जो गेम है वो ऑनलाइन आ जाएगा। एंड तुम सभी लोग गेम को नॉर्मल गेम की तरह खेल पाओगे। तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। अगर तुमने वीडियो को एंजॉय किया तो मैं हेल्पफुल लगा तो अभी के अभी लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी ही और फ्यूचर टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियोस के लिए, क्योंकि बहुत सारा कंटेंट आने वाला है गाइस, ये कुछ भी नहीं था। तो सब्सक्राइब मार देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, love you guys, keep grinding.